राधे राधे, आज आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में, क्योंकि आज हम जानने वाले हैं कि जो शनि ग्रह है ये जो वक्री होगा 29 जून 2024 को और 15 नवंबर 2024 तक वक्री रहेगा, इसका हर एक राशि पे क्या प्रभाव पड़ने वाला है। शनि एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेनेट होता है ज्योतिष के हिसाब से, और ये रुलाता है, मारता है, पीटता है, ठोकता है, गिराता भी है, और जब ये वक्री हो जाता है तो ये पागल हो जाता है। तो आज हम इसी कॉन्सेप्ट को समझेंगे और हर एक राशि पे अप्लाई करेंगे और कोशिश करेंगे कि आने वाला उनका जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, ये चार महीने मोटे-मोटे उनके कैसे जाएंगे, क्या बड़े इवेंट हैं जो उनकी लाइफ में हो सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो बिल्कुल शुभ मुहूर्त है, बेल आइकन दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ज्योतिष, अंक ज्योतिष, पामिस्ट्री से रिलेटेड रोचक वीडियोस हम आपके लिए अक्सर लेकर आते रहते हैं। शुरुआत करेंगे शनि के वक्री होने को समझने से कि शनि का वक्री हो जाना या किसी भी ग्रह का वक्री हो जाने का मतलब क्या होता है। देखिए, एक ये चाल होती है, इसे हम कहते हैं सीधी चाल। हम इंसान भी ऐसे चलते हैं सीधे सीधे, ग्रह भी ऐसे ही चलते हैं सीधे सीधे। इसे ज्योतिष की भाषा में मार्गी होना बोलते हैं कि अपने मार्ग पे चल रहा है। लेकिन जब किसी का दिमाग खराब हो जाता है ना, तो क्या करता है, वो देख तो इधर रहा है लेकिन पैर पीछे पीछे चल रहे हैं, यानी कि वो उल्टा चलने लग गया है। दुनिया आगे जा रही है, वो उल्टा चल रहा है। इस चीज को, इस फिनोमिना को रेट्रोगेशन या फिर वक्री होना बोल देते हैं। एक्चुअल में कोई भी ग्रह या कोई भी इंसान उल्टे पैर नहीं चलता, लेकिन देखने में ऐसा लगता है कि ये पीछे जा रहा है। ये एक एस्ट्रोनॉमिकल फिनोमिना है। इससे रिलेटेड आप कई सारे एनिमेटेड वीडियो यूट्यूब पे देख सकते हैं जिसमें आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। लेकिन अब इसको ज्योतिष में कैसे अप्लाई करते हैं। शनि जब वक्री होता है, यानी कि पहली चीज इसके अंदर आ जाएगी कि अब ये और ज्यादा क्रूर हो गया है, और ज्यादा खतरनाक हो गया है, और ज्यादा जिद्दी हो गया है। ये वो जिद लेकर बैठ जाएगा कि अब मैं ये काम करवा के रहूंगा या ये काम बर्बाद करके रहूंगा तो रहूंगा ही, मैं नहीं सुधरने वाला। और आप चाहे फिर लाख कोशिशें कर लें, शनि महाराज वक्री हो गए ना, दिमाग खराब हो गया। आप सोचिए, आप रास्ते में चलते हैं, कोई व्यक्ति आपको जो दिमाग जिसका खराब है मिलता है, उसको कितना भी समझाओ, या आपके घर में यार दोस्त रिश्तेदारों में कोई होगा कि कितना भी समझा लो यार ये मानता ही नहीं है। यही हालत होने वाली है शनि की, और शनि की होने वाली, इसलिए बारह राशियों पे फर्क भी पड़ेगा। एक एक करके इसको समझते हैं। सबसे पहले मेष राशि वालों की बात करेंगे। शनिदेव आपके मेजरली आपके टेंथ हाउस को और इलेवेंथ हाउस को रूल करते हैं। टेंथ हाउस होता है आपके कर्म का, इलेवेंथ हाउस होता है आपकी इनकम का, आपके दोस्तों का, आपके डिजायर का। जब शनि इलेवेंथ यानी कि ग्यारहवें घर में बैठकर वक्री हो जाएंगे तो सबसे पहली चीज जो आपको मिलेगी कि आपको अपने आसपास के रिलेटिव दोस्तों इनसे बिल्कुल मन हटेगा आपको, या ये किसी ना किसी तरह से आपको फटका लगाकर जाएंगे, किसी ना किसी तरह से आपका फायदा उठाने की कोशिश करेंगे। बहुत सावधान रहना यहाँ पे जो कारोबारी हैं या वो लोग जिनका अपने दोस्त रिश्तेदारों के साथ कोई भी फाइनेंशियल लेन देन है, पैसा तो बिल्कुल भूल कर मत दीजिए, और लीजिए भी नहीं। और देखिएगा इस पूरे टाइम पीरियड में ऐसे लोग आपको, आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार फाइनेंशियल हेल्प मांगने आपके पास आएंगे। अगर आपने हेल्प कर दी तो क्या होगा कि फिर वो ऐसा, वो हेल्प मत समझो, फिर उसे चैरिटी समझो, तब आप आगे बढ़ना। अब आपकी लव लाइफ की बात करें तो 11वें घर का शनि अगर माना जाए तो 1 2 3 आपके फर्स्ट हाउस पे उसकी दृष्टि होती है। ये 4 महीने मेष राशि वालों आपको ऐसा लगने वाला है कि आपके सारे काम अचानक से इतने डिले क्यों होने लग गए, इतना स्लो स्लो क्यों हो रहा है, ये जो चीज़ एक दिन में हो जाया करती थी इसमें 3-3 दिन क्यों लग रहे हैं। शनि का एक नियम है कि शनि उस वक्त चीज़ें नहीं देता जब आपको चाहिए, शनि उस वक्त चीज़ें देता है जब आपको वो चीज़ नहीं चाहिए। ये शनि का नियम है। फर्स्ट हाउस पे होने से यही होगा। फर्स्ट हाउस आपकी हेल्थ भी होती है, इस वजह से आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि आपको पेट का प्रॉब्लम होने लग गया। अब बात ऐसी है ना कि शनि एक बहुत बड़ा ग्रह है, तो 29 जून से तो ये चीज़ स्टार्ट हो रही है, लेकिन ये चीज़ आप 15 दिन पहले से महसूस करने लग जाओगे और जो वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके बता भी देंगे ऐसा हो रहा है। शनि 11th हाउस में बैठ जाता है तो यहाँ पर इसकी 7वीं दृष्टि आपके 5वें भाव में आएगी, तो एजुकेशन में ब्रेक, पढ़ाई में मन ना लग पाना, और जो लोग किसी भी तरह से शेयर मार्केट में इन्वॉल्व हैं, बहुत समझदारी से फैसले लेने का समय आ चुका है, क्योंकि यहाँ पर आप शनि की जिद है कि रुलाएगा, तो शेयर मार्केट में, स्पेकुलेशन में, गैम्बलिंग में किसी भी तरह से अगर आप जुड़े हैं, सावधान हो जाइए, परेशानी होगी। आपका अगर कोई संतान है, आपका कोई बच्चा है घर में, उसकी पढ़ाई में या उससे रिलेटेड कोई बैड न्यूज़ भी आपको यहाँ पर मिल सकती है। बच्चों की हेल्थ खराब हो सकती है, बच्चों के फ्यूचर को लेकर आपकी चिंताएं बढ़ सकती हैं। इस समय उन्हें भरपूर प्यार दीजिएगा, सहयोग दीजिएगा। इस अवधि में अपने घर के बुजुर्ग और अपने गुरुजनों का भी खूब आपको सेवा करते रहना है। तो शनि की 7वीं दृष्टि हमने डिस्कस करी। अब शनि की 10वीं दृष्टि भी होती है। शनि की 10वीं दृष्टि आएगी आपके 8th हाउस में, 8वें घर में आएगी। 7वीं इधर आई तो 8 9 10, 8वें घर में शनि की दृष्टि आई। इससे क्या होगा, शनि की अष्टम दृष्टि जब 8th हाउस में पड़ती है तो ऐसे में देखा जाता है कि दिलचस्पी अचानक से ज्योतिष में बढ़ने लगती है, क्योंकि शनि अपने आप में ज्योतिष का कारक ग्रह माना गया है। एट्थ हाउस में और भी बहुत कुछ होता है। एट्थ हाउस में सडन इवेंट्स होते हैं, घर में किसी की डेथ भी हो सकती है। अब मैं डराना तो नहीं चाहता हूं, लेकिन घर में किसी को बहुत बड़ी बीमारी या आपको खुद को बीमारी या आपको कोई रोग पकड़ सकता है, क्योंकि जो एट्थ हाउस है वो इन इंसिडेंट्स का ही हाउस है। एट्थ हाउस पेन है, सफरिंग है। अगर आपको कोई इनहेरिटेंस का मामला चल रहा है तो यहाँ पर अब आपको वो दर्द बढ़ सकता है कि बड़े भैया कह रहे हैं प्रॉपर्टी तुम्हें नहीं देंगे, कोई ना कोई आपको इनहेरिटेंस का भी इशू यहाँ पर हो सकता है। लेकिन ये इशू उन लोगों को नहीं होगा जो किसी भी तरह से टैक्स के काम से जुड़े हुए हैं, मैन्युफैक्चरिंग के काम से जुड़े हुए हैं, इंजीनियरिंग के काम से जुड़े हुए हैं। ये इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम इनको देखने को नहीं मिलेगी।
तो मोटा मोटा शनि वक्री ये करने वाला है आने वाले चार महीनों में मोटा मोटा आपके साथ। अब करना क्या चाहिए शनि को, यहाँ पे वक्री शनि के उपाय के लिए आपको एक तो हनुमान चालीसा जरूर पढ़नी चाहिए। दूसरी चीज यहाँ पे आपको सातमुखी का रुद्राक्ष पहनना चाहिए। तीसरी चीज यहाँ पर आपको जो भी अंडर प्रिविलेज क्लास है उसको किसी भी तरह से खाने पीने की चीजें सैटरडे सैटरडे आप देते रहिए। तो ये है मेष राशि के उपाय। वीडियो में आगे बढ़ेंगे दोस्तों, जानेंगे कि जब शनि होंगे वक्री तो वृषभ राशि वालों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। वृषभ राशि वाले सभी जातकों, आपके लिए शनिदेव नवे घर के और दसवें घर के मालिक होते हैं और मेजरली शनि अभी आपके दसवें घर को रूल कर रहे हैं। टेंथ हाउस है आपका कर्म, आपका प्रोफेशन, आपकी हैसियत, आपका स्टेटस। और शनि जब यहाँ पे वक्री होते हैं तो उनका थर्ड एस्पेक्ट जाएगा आपके ट्वेल्थ हाउस पे। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको किसी वजह से हॉस्पिटल विजिट करना पड़ेगा। जरूरी नहीं कि आप अपनी बीमारी के लिए, हो सकता है किसी रिश्तेदार की बीमारी की वजह से भी इन चार महीनों में हॉस्पिटल विजिट करना पड़ेगा। इन चार महीनों में आप देखेंगे कि आप अपने नौकरी में अब अनस्टेबिलिटी फील करने लग गए हैं। आप अपने जॉब में ये सोचने लग गए हैं इसको बदलो यार, मजा नहीं आ रहा, चेंज करो इसको। जॉब में न जाने कहां कहां से दिक्कतें आएंगी, मतभेद होंगी, आपके कलीग्स के साथ इशू होने वाले हैं, आपके बॉस के साथ आपकी झगड़े लड़ाई की संभावनाएं बनी हैं। यहां पर दिखाई दे रहा है कि आपके जो टेंथ हाउस का वक्री शनि है ये करियर के मामले में आपको परेशान करता हुआ दिखता है। सेवेंथ एस्पेक्ट इसका जाएगा फोर्थ हाउस में, मम्मी को घुटने में दर्द, पैरों का दर्द, हड्डियों का दर्द, पेट की समस्या, बैकबोन में दर्द, ये माता जी को देखने को मिल सकता है। घर का जो माहौल है वो भी गड़बड़ हो सकता है, खराब हो सकता है। लव लाइफ की अगर बात करें तो सातवीं दृष्टि तो चौथे पे गई, आठ नौ दस, दसवीं दृष्टि सातवें घर में जाएगी। यहाँ पर जो लोग शादीशुदा हो गए हैं तैयार हो जाइए, उतार चढ़ाव आने वाले हैं। वक्री शनि दसवें घर में, अगर शादी नहीं हो रही थी तो अभी और टलेगी, और अगर शादी हो गई है तो आप पाएंगे कि ऐसी भी नौबत आ सकती है कि अब आपके मन में ये विचार आने लगे कि नहीं रहना साथ में, लेकिन कोई फैसला मत लीजिएगा, कोई भी फैसला यहाँ पर नहीं लेना है। आंखों की समस्याएं बढ़ सकती हैं, आंखों में पानी आना, आंखों में जलन होना, आपके कान में भी दर्द अचानक से उठ सकता है। इस समय आप नई प्रॉपर्टी का योग बन रहा है, वैसे है ना, कुछ अच्छा भी तो हो रहा है। नई प्रॉपर्टी का, फर्नीचर लेने का, रेनोवेशन करने का योग बन रहा है और इसमें जितना सोचा है बजट से ज्यादा पैसा खर्च भी हो जाएगा। तो ये है वृषभ राशि वालों के लिए शनि वक्री का रिजल्ट। उपाय क्या करना है, दुर्गा जी के पास चले जाइए, दुर्गा जी से अपनी जितने भी आपको उनकी पूजा करनी है, प्रार्थना करनी है, उनकी करना शुरू करिए, आपको अच्छे फल मिलेंगे। सबसे बड़ा उपाय फिलहाल आपके लिए यही है। दुर्गा जी के मंदिर जाइए, उनका श्रृंगार करिए, उनकी दुर्गा सप्तशती का पाठ भी कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, मिथुन राशि की बात करेंगे। मिथुन राशि शनि वक्री क्या रिजल्ट देगा? शनि यहाँ पर आपके नाइन्थ हाउस को मेजरली रूल करता है। नाइन्थ हाउस भाग्य का घर है और यहीं पर वो वक्री हो गया है। यहाँ पे सबसे पहले फादर को इशू आ सकते हैं हेल्थ रिलेटेड, यहाँ पर आपके कॉन्फिडेंस में कमी आ सकती है। कोई बहुत लंबी दूरी का यात्रा अगर आप करना वाले थे तो वो यात्रा कठिन होगी और वो यात्रा कर रहे होगी या नहीं इसमें भी संशय आ जाएगा।
यहाँ पर एक जगह से नई जगह पे फेंक भी दिए जा सकते हो आप। फेंक दिए जा रहे हो इसलिए कह रहा हूँ कि आप शायद चाहते नहीं थे इस वो और वो हो गया। या फिर जब आप नई जगह पर अगर आए हैं आसपास के टाइम पीरियड में, तो यहाँ पे थोड़ा अनईजी लगेगा, आपको अनुभव थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा और आपको लगेगा यार पहले जहाँ थे ना वहीं अच्छा था, इस तरह के अनुभव भी आ सकते हैं। यहाँ पर यह भी देखा जा रहा है कि अगर आपने आपके कोई भाई बहन हैं उनसे आपके जो रिश्ते थोड़े गड़बड़ थे तो प्रॉब्लम और गड़बड़ हो सकती है, इसलिए यहाँ पर भाई के साथ, स्पेशली ब्रदर के साथ आपको रिश्ते बना के रखना चाहिए। आपके अगर चाचा जी हैं तो चाचा जी को भी मेडिकल इश्यूज यहाँ पर आ सकते हैं, पापा भी चाचा भी दोनों परेशान हो सकते हैं। यहाँ पर देखा जा रहा है कि नेगेटिविटी देने वाले लोग बड़े आ रहे हैं आपके आसपास, उनसे सावधान रहिए, उनसे दूर होने की कोशिश करिए। नवे घर का बैठा शनि, इसकी तीसरी दृष्टि जाती है आपकी इलेवेंथ हाउस में। कोई डिजायर जो आपको लग रहा था ना कि यार ये पूरा हो जाना चाहिए, उसमें डिले आ जाएगा। जो भी चीजें आप इस चार महीनों में चाहोगे ना कि यार ये हो जाए, ये हो जाए तो मजा आ जाए, बस वही चीज डिले हो जाएगी। इसलिए किसी एक पर्टिकुलर चीज के लिए ऑब्सेस नहीं होना चाहिए आपको इस टाइम पीरियड में। रिश्तों में दरार आ सकती है, रिलेशनशिप से जुड़ी प्रॉब्लम को आएंगी, इग्नोर नहीं करना है। आपका सिचुएशन से भागने का मन करेगा, भागिएगा नहीं। इस समय स्टूडेंट्स को सफलता पाने के लिए कुछ नया करना पड़ेगा, कुछ इनोवेटिव करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा यार ये जो बुक पढ़ रहा हूं मैं, ये तो सब पढ़ रहे हैं, मैं ऐसा क्या अलग कर रहा हूं जो बहुत कम लोग कर रहे हैं। इस समय अपने कमर का, पैरों का ध्यान रखिएगा, दर्द उठ सकता है। नियमित व्यायाम और योग करना, पौष्टिक भोजन करने की सलाह दी जाती है। उपाय के तौर पे विष्णु जी की, श्री हरि की प्रार्थना पूजा आपको शुरू करनी है। सात मुखी का रुद्राक्ष पहनना है और यहाँ पर आपको काली उड़द की दाल, आठ किलो काली उड़द की दाल का दान भी करना है, डोनेशन भी करना है। एक अच्छी बात भी है मिथुन राशि वालों, आपको भी प्रॉपर्टी खरीदने का योग ये वक्री शनि बना रहा है, तो प्रॉपर्टी की बातें घर में चलेंगी कि कुछ फ्लैट व्लैट खरीदा जाए। अब वीडियो में आगे बढ़ेंगे, कर्क राशि की बात करेंगे। कर्क राशि वाले जात को शनि आपके अष्टम भाव में वक्री हो रहे हैं। अष्टम भाव मृत्यु भाव, दुख भाव, पेन का, सफरिंग का, सबका घर माना जाता है। जब शनि यहाँ पे वक्री हो जाता है तो सेकंड हाउस पे इसका एस्पेक्ट जाता है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, सडन आएंगी, अचानक से आएंगी। आपको लग सकता है अभी कि यार मेरा तो सब कुछ ठीक चल रहा है, इतना कोई खास प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन आएगा। अब क्या करना है यहाँ पर, अभी एक उपाय बताऊंगा, वो जरूर करिएगा। बिजनेस में नुकसान हो सकता है, लापरवाही बिल्कुल नहीं। शनि को लापरवाह और लापरवाही दोनों पसंद नहीं है। लापरवाह लोग और लापरवाही काम में अपने बिल्कुल पसंद नहीं है। उसे डिसिप्लिन पसंद है, उसे हार्डवर्क पसंद है। और अगर आप इस रास्ते पे चल रहे हो तो मेरी कोई बात से रिलेट नहीं करोगे, क्योंकि आप ऑलरेडी रेमेडी कर रहे हो। उधार देने से बचना है। पैसों का कोई वादा करके जाएगा कि आप मुझे अभी पैसा दे दो, पंद्रह दिन में मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, लौटा दूंगा, मत देना। कह देना शनि वक्री चल रहा है, अभी नहीं देंगे, बाद में देंगे। यही वीडियो दिखा देना उसे। अपनी लव लाइफ में आपको ट्रस्ट की कमी नजर आएगी। क्या आप क्या सच में अपने पार्टनर पे आंख बंद करके विश्वास कर भी सकते हो या नहीं?
अपनी फीलिंग्स को ईमानदारी से अपने पार्टनर को बताने में हिचकिचाहट होगी और आपका पार्टनर भी यही सेम फील कर रहा होगा। इस अवधि में आपके अपने भाई बहनों से, करीबी दोस्तों से मनमुटाव हो सकते हैं। इसके साथ ही शनि महाराज के वक्री होने से आपकी वाणी पर असर पड़ेगा। वाणी पे असर का क्या मतलब होता है कि आप ना संयम नहीं बरत पाएंगे। कुछ चीज गलत लग रही है तो तुरंत बोल देंगे और लोगों को लगेगा यार ये कितना हार्श बोलता है, ये कितना कटु बोलता है। इवन ये भी हो सकता है कि आप बोलो कुछ और लोग गलत अर्थ निकाल कर फालतू के मामलों में आपको घसीटने लग जाएं। इस समय स्टूडेंट्स को अपनी टीचर्स का सपोर्ट मिल रहा है। और शनि क्या है, शनि उम्र में बड़ा है, इसीलिए इस समय आपको क्या करना चाहिए, कर्क राशि वाले जात को जो उम्र में बड़े लोग हैं आपसे, उनसे सलाह लेते रहना चाहिए, आपके लिए सबसे ज्यादा अच्छा रहेगा। इम्यून सिस्टम थोड़ा सा वीक नजर आ रहा है, पेट का ध्यान रखिएगा, पेट रिलेटेड समस्याएं हो सकती हैं। उपाय के तौर पे क्या करना है, उपाय के तौर पर आपको जो छोटी कन्याएं हैं उनको किसी भी तरह से भोजन कराइए, या फिर आप किसी बालिका गृह चले जाइएगा और बालिका गृह में उनकी शिक्षा से जुड़ा हुआ कोई डोनेशन करके आइएगा, बहुत लाभ होगा आपको। आठ किलो काली उड़द की दाल का डोनेशन भी कर सकते हैं आप। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सिंह राशि के जातकों के बारे में। सिंह राशि वाले जातकों, शनि महाराज आपके छठे भाव और सातवें भाव के स्वामी हैं। सातवें भाव को मेजरली ये आपके रूल कर रहे हैं। सातवें भाव का ये शनि आपको, एक तो सातवां भाव आपके विवाह का होता ही है, मैरिज का होता ही है, तो यहाँ पर आपको ये देखने को मिल सकता है दोस्तों कि यहाँ पर आपकी मैरिज में अब इश्यूज आ रहे हैं, शादी लेट हो रही है, शादी में मन अगर हो गई है तो लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, या फिर सातवां घर हमारे बिजनेस का भी होता है तो बिजनेस में इश्यूज आ रहे हैं। सातवां घर पब्लिक रिप्रेजेंटेशन का भी होता है, तो सातवां घर पब्लिक से आप परेशान हो रहे हैं, आप अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहे हैं पब्लिक के सामने, ऐसा देखने को मिल सकता है सिंह राशि। और सिंह राशि तो पूरी राशि ही रिप्रेजेंटेशन की है, तो यहाँ पर आपको आपका मन उदास रह सकता है। इस समय आपको प्रमोशन तो मिलने की पूरे पूरे चांसेस हैं, पर उस प्रमोशन में भी आप पूरी तरह से खुश ना रहो, इसके भी पूरे पूरे चांसेस हैं। कारोबारियों को, बिजनेसमैन को इस अवधि में संभल कर रहना चाहिए, संभल कर चलना चाहिए, पैसों को देखना है, वॉच योर पेनी, ये स्टेटमेंट याद रखिएगा। आप पैसा कमा तो रहे हो पर वो कहाँ से आ रहा है, कितना आ रहा है, कहाँ जा रहा है, कितना खर्च, कितना टैक्स, कितना कोई बीच में कोई मार तो नहीं ले रहा है, जरा एक बार अपने अकाउंट्स को चेक करिए, आपको काफी कुछ नया पता चलेगा इस अवधि में। लव लाइफ में आपको अपने पार्टनर की जिद और घमंड के कारण परेशानी हो सकती है, ईगोइस्टिक हो सकता है आपका पार्टनर इस टाइम पीरियड में कि मेरी बात मानो तो मानो नहीं तो जाओ, ऐसी बातें कर सकता है। लेकिन उसके बावजूद भी आप अपने दोस्तों के साथ अच्छे समय बिताएंगे, अच्छी यादें साझा करेंगे। जो स्टूडेंट हैं इस समय, इस समय आपकी आपके फादर की वजह से आपको थोड़ा प्रेशर ज़्यादा महसूस हो सकता है, या फादर की वजह से आपको चिंता ज़्यादा हो सकती है। आपको इस समय हेडेक परेशान करे, लोग आपकी छवि को बिगाड़ने की कोशिश करें, आपके खिलाफ अफवाहें फैलाने की कोशिश करें, ऐसा भी देखने को मिल सकता है। लेकिन सातवें घर का शनि करारा जवाब देते हैं ऐसे लोग।
आज आपका टाइम गड़बड़ है तो लोग शायद परेशान कर रहे हैं, कुछ ही महीने बाद आप उन्हें परेशान करोगे। उपाय के तौर पे भगवान सूर्य को जल जरूर चढ़ाइएगा और रोली डाल के, जल में थोड़ा सा रोली मिलाकर जल चढ़ाइएगा, कुमकुम डाल के आप जल चढ़ा सकते हैं। और आठ किलो उड़द की दाल का डोनेशन एक बार करना है बस, वन टाइम, एक बार गए आठ किलो डोनेशन किया, काम फिट। तो ये था सिंह राशि का कैसा जाने वाला ये टाइम पीरियड। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे कन्या राशि के जातकों के लिए। कन्या राशि वाले जातकों, अगर देखा जाए तो शनि देव आपके फिफ्थ हाउस को और सिक्स्थ हाउस को रूल करते हैं। सिक्स्थ हाउस में सैटर्न आपका, शनि आपके वक्री भी हो रहे हैं और छठे घर का शनि वक्री बहुत मेहनत कराता है, रिजल्ट नहीं देता है। कारोबारी को बिजनेस में दूसरे व्यापारियों से कड़ी टक्कर देखने को मिलेगी। शनि महाराज के वक्री रहने के दौरान आप कर्ज में डूबते हुए भी नजर आ रहे हैं, इसलिए इस टाइम पीरियड में कोई बड़ा कर्जा, कोई बड़ा लोन, कोई बड़ा प्रॉमिस किसी से नहीं करना है। इस अवधि में जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, बहस खूब होगी, हो सकता है चेंज भी हो जाए। शनि बदलाव का भी तो ग्रह है ना, तो बदल भी सकता है। इस समय में आपको रिलेशनशिप में बोरियत महसूस होगी, अकेले में ज्यादा समय बिताने का आनंद लेना चाहेंगे, अकेले में अपने आप कुछ पढ़ना, कुछ देखना, इसी में मजा आएगा। पर अगर रिलेशनशिप है तो उसमें अकेले ज्यादा दिन नहीं, नहीं रह नहीं सकते, नहीं तो सामने वाला कहता है अकेले रहना, आप जाओ अकेले ही रहो, हम कहीं और जा रहे हैं। कन्या राशि के स्टूडेंट इस समय अपनी पढ़ाई को एकाग्रता से कर पाएंगे। हालांकि इस समय आपको बाहर खाने पीने से बहुत बचना है, नहीं तो सिक्स्थ हाउस बीमारी का भी है और शनि की बीमारी है पेट खराब होना। पेट खराब होता है बुरा खाने से, निपट जाएंगे <laughs> यानी कि हेल्थ इश्यूज काफी आ सकते हैं, नहीं करना चाहिए। उपाय के तौर पे क्या करना है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करना है। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, तुला राशि की बात करेंगे। तुला राशि वालों, कुंडली में शनि महाराज आपके सुख भाव और संतान भाव यानी कि क्रमशः चौथे और पांचवें भाव को रूल करते हैं और पांचवें भाव में वो वक्री हो रहे हैं फिफ्थ हाउस में। सबसे पहला तो पता नहीं क्यों आपको डॉक्यूमेंट्री देखने का बड़ा शौक चढ़ेगा, हिस्ट्री को जानने का बहुत शौक चढ़ेगा। हो सकता है कि आप फिलॉसफी और साइकोलॉजी और ये कैसे दुनिया बनी, वर्ल्ड वॉर वन कैसे हुई थी, वर्ल्ड वॉर टू कैसे हुई थी, इस सब की हिस्ट्री के वीडियोस देखने लग जाएं, पुरानी किताबें ले आएं, एंटीक्स का शौक पड़ेगा। मूवीज भी जो इस तरह की होती है ना, खजाने की खोज वाली, आपको इसमें दिलचस्पी पहले से भी है और अभी क्या होगा, बढ़ जाएगी। शनि महाराज के वक्री होने से फिजूल खर्ची भी बढ़ेगी। इस समय आपको बजट संभाल के चलना है। लव लाइफ में ईगो के आने की वजह से दिक्कत होगी। मैरिड लाइफ में तो बहुत प्रॉब्लम्स आपके साथ आ सकती है, इसलिए अपने पार्टनर के साथ पहले बता दो कि देखो दिक्कत आएगी चार महीने में, कोई बदमाशी मत करना। आप अपने पार्टनर के साथ जितना ट्रैवल कर सकें इस समय आपको करना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक घर में बहुत टाइम तक रहेंगे तो कुछ मनमुटाव ज़रूर हो सकता है। विद्यार्थियों की बात करें तो यहाँ पर ग्रुप डिस्कशन, ग्रुप स्टडी जैसी चीज़ों में इन्वॉल्व होंगे और कोई उनको बड़ा व्यक्ति, सीनियर व्यक्ति मिलेगा जो कि उनकी पढ़ाई में उनकी हेल्प करेगा। पांचवें घर का शनि देखता है ग्यारहवें घर को, और अगर आपकी लग्न कुंडली में ग्यारहवां घर खाली है तो शेयर मार्केट से पैसा बनाएंगे आप, शेयर मार्केट से यहाँ पे आपको मुनाफा हो जाएगा। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि अगर आपकी तुला राशि है तो शनि यहाँ पर पांचवें घर में बैठकर आपके दूसरे घर पे दृष्टि जाते हैं। पैसा कमाने के लिए टाइम तो ये अच्छा है और पैसा गंवाने के लिए भी ये टाइम बहुत अच्छा है। अब आप कहोगे पंडित जी कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो, कमाएंगे कि गंवाएंगे बता दो। देखिए, अगर आपके अंदर पेशेंस है और आप एक काम को लंबे टाइम तक करने वाले व्यक्तियों में से हो, भटकते नहीं हो जल्दी, तो ये पैसे कमाने का टाइम है। लेकिन अगर आपका अटेंशन स्पैन मछली से भी छोटा है, यानी सात सेकंड से भी कम है, तो आप अपने डिसीजंस की वजह से पैसे गंवा भी सकते हैं। तो यह है तुला राशि का प्रेडिक्शन। क्या करना चाहिए? ओम नमः शिवाय। रुद्र के सामने कोई नहीं टिकता। रोजाना एक माला का जाप करिए और ये शनि महाराज आपके आसपास भी नहीं आएंगे। बहुत अच्छा उपाय है आपके लिए, जरूर करिएगा आप। चार महीने की बात है, हर एक दिन करिएगा उनतीस जून के बाद से पंद्रह नवंबर तक। वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों, वृश्चिक राशि की बात करते हैं। अगर बात करें वृश्चिक राशि की तो शनि महाराज आपकी कुंडली में तीसरे चौथे हाउस के रूलर हैं और फोर्थ हाउस में ये वक्री होने जा रहे हैं। फोर्थ हाउस होता है किसका? फोर्थ हाउस होता है माता जी का। माता जी को हड्डियों का दर्द हो सकता है, माता जी के रहने का स्थान बदल सकता है। फोर्थ हाउस होता है लग्जरी का, कंफर्ट का। लग्जरी और कंफर्ट में इतना घुस जाएंगे आप कि आपको लगेगा कि और कुछ नहीं करना चाहिए, जिस वजह से आपका प्रोफेशन, आपका करियर अफेक्ट होने लग जाएगा। फोर्थ हाउस होता है आपका जन्म स्थान। आप पाएंगे कि आपका जो पड़ोसी है उसी से झगड़ा कर रहे हो, जन्म स्थान है ना, तो जन्म स्थान के आसपास पड़ोसी हुआ, पड़ोसी से झगड़ा हो रहा है, पड़ोसी आप कूड़ा आपके घर के सामने फेंक रहा है, किसी बात को लेकर पड़ोसी से वाद विवाद हो सकता है आपका। और फोर्थ हाउस होता है आपके घर का एनवायरनमेंट। अब शनि बैठा है वहां पे तो एनवायरनमेंट थोड़ा टॉक्सिक हो सकता है। शनि उम्र में बड़ा है तो बड़े उम्र के जो घर में लोग हैं वही करेंगे ये, अगर आप ही हैं तो संभल जाना, मत करना कुछ है, आपका वक्री शनि दूसरों को परेशान नहीं करना चाहिए। लेकिन फोर्थ हाउस में बैठा जो शनि है यहाँ पर दृष्टि छठे घर पे भी डालता है, दृष्टि दसवें घर पे भी डालता है, और उसके बाद अगर देखा जाए तो ये दृष्टि आपके पहले घर पे भी डालता है, फोर्थ हाउस सैटर्न। अब इन घरों से रिलेटेड चीजों में भी आपको प्रभाव मिलेगा। छठा घर आपके शत्रु परेशान कर सकते हैं आपको, आपकी जॉब में इंस्टेबिलिटी फील कर सकते हो आप। दसवां घर आपकी क्या है, आपकी हैसियत है, स्टेटस है आपका, तो आपके नाम को खराब करने की कोशिश हो सकती है। फर्स्ट हाउस आपके काम है तो काम में डिले या स्लोनेस देखने को मिल सकती है। इस तरह की चीजें आपके साथ हो सकती हैं। वृश्चिक राशि वालों, ऑफिस में ना थोड़ा दबाव बनाने की कोशिश करिए, लेकिन बड़े प्यार से। थोड़ी नेटवर्किंग बनाने की कोशिश करिए, थोड़ा लोगों से घुलने मिलने की कोशिश करिए, कॉम्पिटिटर से भी मिलने की कोशिश करिए। जो आपको लगता नहीं मेरा दुश्मन है, उससे भी मिलो, बैठो, बातें करो, आपको काफ़ी फायदा होगा। उनकी सोच आपको पता चलेगी, जिस वजह से आपको आगे की स्ट्रेटजी बनाने में काफ़ी पॉजिटिव फायदा होने वाला है। उपाय क्या करना चाहिए? शनिवार के दिन पीपल के पेड़ पे नीचे एक दिया जरूर जलाइएगा और तेल का दान जरूर करिएगा। तो ये था वृश्चिक राशि वालों का कैसा जाएगा ये पूरा टाइम पीरियड। वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं धनु राशि के जातकों के लिए वक्री शनि का टाइम पीरियड कैसा जाने वाला है। धनु राशि वालों, शनि आपके दूसरे और तीसरे भाव में वक्री होंगे। मेजरली वो थर्ड हाउस में Retrograde होते हुए नजर आते हैं। थर्ड हाउस होता है आपका हार्डवर्क, तो शनि यहाँ पर बैठकर अच्छा रिजल्ट देता है। शनि यहाँ पर आपको और मेहनती बनाएगा, जिस वजह से आपके कारोबार और आपके बिजनेस में आपको अच्छा फायदा मिलना दिखाई देता है। इस अवधि में आप अपने परिवार में खर्चा कर सकते हैं, अपने ऊपर खर्चा कर सकते हैं और आप खास तौर पे अपनी पढ़ाई पे और अपने आप को कुछ नया सिखाने पे ज़्यादा खर्चा करते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर यह भी देखा जा रहा है कि आपकी अगर कोई संतान है तो संतान के ऊपर भी उसकी एजुकेशन पर या फिर किसी स्पोर्ट्स के सामान में भी आप खर्चा करते हुए अपने लिए क्या पता पी एस फाइव ले लो इसी टाइम पीरियड में खर्चा करते हुए नजर आते हैं। आध्यात्मिक विषयों में रुचि रखने वालों के लिए ये एक बहुत अच्छा टाइम है। ध्यान, योग, प्रार्थना, हीलिंग, इस तरह की चीज़ें आपको बहुत जल्दी आप तक पहुंचेंगी भी और आपको अच्छा रिजल्ट भी देंगी। तो कहीं ना कहीं धनु राशि वालों के लिए वक्री शनि पॉजिटिव ही है। धनु राशि वाले सभी जात को यहाँ पर आपको बस इतना ध्यान देना है कि ये टाइम पीरियड है फ्री हिट वाला, कि जहां बल्ला घुमाओ बॉल वहीं आ रही है, इसलिए टेक रिस्क, रिस्क लेना शुरू करिए और मेहनती तो ये शनि आपको बना ही देगा। आप कहोगे यार मैं तो इतना काम नहीं करता, दोस्त सिचुएशन ऐसी बनेगी ना कि आप काम बहुत करने लग जाओगे। और एक बात बता दूं, शनि जब वक्री होता है तो इंसान काम बहुत करता है और उसे लगता है मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, और सामने वाले आसपास वाले लोग कहते हैं यार इतनी मेहनत मत करो, तुम तो बहुत मेहनत करते हो, अपनी तबीयत का ख्याल रखो, ऐसी बातें सामने वाले बोलते हैं। उपाय के तौर पे रोजाना संकट मोचन हनुमान अष्टक का पाठ आप कर सकते हैं। तो ये था कैसा जाएगा धनु राशि का ये टाइम पीरियड। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, मकर राशि की बात करेंगे। मकर राशि आपके तो स्वामी शनिदेव खुद हैं और आपके फर्स्ट हाउस सेकंड हाउस को रूल करते हैं, और ऐसे में मकर राशि वालों के लिए शनि महाराज पैसों को लेकर बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। पहली चीज जो मकर राशि के जातक कहेंगे, इनकी ईटिंग हैबिट्स गड़बड़ हो रही है, नींद में दिक्कत आ रही है, कभी भी कुछ भी खा रहे हैं जिस वजह से प्रॉब्लम हो रही है। इस समय आप अपने परिवार के साथ भी थोड़ा लड़ाई झगड़ा करते हुए नजर आओगे, या परिवार में परिवार की वजह से आपको थोड़ा पेन हो सकता है। अब देखिए इसमें कई तरह के इंटरप्रिटेशन हो सकते हैं कि परिवार में कोई बीमार हो गया, अब आप अपना सब कुछ छोड़कर उसके ऊपर लगे हुए हो, जिस वजह से क्या है कि आपको लग रहा है कि यार ये टाइम मेरे ग्रोथ का था, मेरी पढ़ाई का था, मेरे प्रमोशन का था, इधर जा रहा है। तो अब ये भी चीज़ है, आप क्या है इस चीज़ से बच तो सकते नहीं हो।
शनि काम ऐसे ही करवाता है जिससे कि आप चाह कर भी नहीं बच पाएंगे। फाइनेंशियली देखा जाए तो आप सेविंग्स में मुश्किलें आएंगी, फिजूल खर्ची बढ़ेगी। फिजूल खर्ची मतलब अब ऐसी भी चीज़ें कई बार आ सकती है कि ज़रूरत है पर अचानक से आ गई है, प्लान नहीं थी, इस वजह से भी इश्यूज आ गए। रिलेशनशिप की बात करें तो तीसरा आदमी आपके लव लाइफ में एंट्री मार सकता है और आपके पार्टनर इस चीज़ से भड़केंगे और, और जबकि आपकी कोई गलती खास होगी नहीं इसमें, भड़केंगे, अनायास की लड़ाई आपसे कर सकते हैं। नए मेहमान भी आपके घर आ सकते हैं और ये मेहमान भी घर में आते ही नेगेटिविटी लेकर आ सकते हैं। इस दौरान परिवार के साथ समय बिताना पड़ेगा और ज़रूरी भी है। वास्तव में आपकी ताकत और प्रेरणा का स्रोत आपका फैमिली ही साबित होने वाली है इस पूरे टाइम पीरियड में। स्टूडेंट इस समय काफ़ी मेहनत करते हुए नजर आएंगे। इस समय आपकी आंखों में एलर्जी हो सकती है और इस समय अपने स्टमक का ध्यान रखिएगा। खास तौर पे अगर कोई फीमेल जो प्रेग्नेंट है अपने स्टमक का बहुत ध्यान रखिएगा, आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। शनि का यहाँ पर आपके दूसरे भाव में वक्री हो जाना आपके एट्थ हाउस को भी एक्टिवेट कर देता है, यानी कि आपकी फाइट या डिससेटिस्फैक्शन इन लॉस के साथ भी हो सकता है। और एट्थ हाउस ज्योतिष है, ज्योतिष सीखने का बड़ी दिलचस्पी होगी, बहुत मन होगा। तो ये था मेरा मकर राशि के लिए प्रेडिक्शन। एक उपाय जो कि आपको जरूर करना चाहिए मकर राशि वालों, आपको मंगलवार या फिर शनिवार को एक बार सुंदरकांड सुनना चाहिए और पाठ कर लें तो क्या ही बात है। अब वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कुंभ राशि वाले जातकों के लिए क्या हालचाल है। कुंभ राशि वाले जातकों, आपके तो लगन के स्वामी ही शनि हैं और लगन में ही वक्री हो रहे हैं। दोस्त बेटा तबीयत का ध्यान रखना, सबसे पहले फटका हेल्थ पे ही लगेगा। बहुत आलसी लगोगे अपने आप को, ग्लूमी ग्लूमी से दिन जाएंगे, दिन शुरू कब हो रहे हैं खत्म कब हो रहे हैं पता ही नहीं चलेगा। बड़ा इंटरेस्टिंग है कुंभ राशि वालों के लिए कि इनको लग रहा है कि बहुत टाइम बीत गया है, पर जब ये घड़ी को देख रहे हैं तो यार अभी तो पंद्रह ही मिनट हुए हैं। इस तरह के भी एहसास आपके साथ हो सकते हैं। आपको यहाँ पर रिलेशनशिप में आ, कुछ खत्म करना पड़ेगा। अगर आप दो तीन घुमाते थे तो दो तीन दो को छोड़ना पड़ेगा, किसी एक के साथ टिकना पड़ेगा। और अगर आप एक के ही साथ थे तो उसके साथ आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ेगा, क्योंकि इस टाइम पीरियड में आपका पार्टनर पता नहीं क्या क्या सोच रहा है और क्या क्या कर रहा है। इस टाइम पे आपको ऐसा महसूस होगा कि your partner doesn't give time to you, वो आपको वैल्यू नहीं करते, आपकी कदर नहीं करते, आपकी आपको समय नहीं देते। इसलिए जो रोमांस है वो आपकी तरफ से है, सिर्फ आपके पार्टनर की तरफ से नहीं है। ये फीलिंग आपको खा सकती है, परेशान कर सकती है। वक्री शनि यहाँ पर तीसरे भाव को देखेगा। आप चाहे जितना लेजी हो जाएं, जितना आपका काम ना करना पड़े, उतना ही ज़्यादा आपको काम आएगा, हार्डवर्क आएगा, छोटी छोटी यात्राएं करवाएगा आपसे, इधर उधर एक शहर से दूसरे शहर आपको लेकर जा सकता है। ये शनि आपको हड्डियों के लेवल पे, जैसे अगर फिजिकल बात करूं तो पैरों में दर्द हो रहा है, शरीर में थका थका महसूस हो रहा है, कमर में दर्द हो रहा है, ऐसी चीज़ें भी देखने को मिलती है।
आपको विदेश यात्रा या विदेश से जुड़े कामों में सफलता मिल सकती है। अगर आपका काम विदेश से जुड़ा हुआ है तो बहुत बेहतरीन रिजल्ट भी देकर जाएगा यही वक्री शनि आपको। शनि फर्स्ट हाउस में रेट्रोगेट हो रहे हैं, टेंथ हाउस पे इसका इफेक्ट रहेगा। तो यहाँ पर कुंभ राशि वाले जातकों को जितनी आप मेहनत करोगे उतनी रिस्पेक्ट मिलेगा। Now it is a time to set an example कि काम क्या होता है, मेहनत क्या होती है और मैं मैं क्यों हूँ। ये कुंभ राशि वालों के लिए मौका आया है कि आप, आप बता दीजिए, और यही मौका आपको फ्यूचर में कितनी इज्जत मिलेगी ये भी डिसाइड करेगा। अगर आपने अपना व्यवहार दुनिया को ये दिखा दिया कि आप तो ऐसे ही हो ढीले ढीले, तो वो वैसी इज्जत देंगे आपको, ध्यान रखिएगा। उपाय के तौर पे बजरंग बाण का पाठ करें, शनिवार को एक बार कर लें, काफी है आपके लिए। नहीं तो हनुमान मंदिर जरूर जाएं, हनुमान जी से आप प्रार्थना करें, उनके पैर छुएं, सिंदूरी हनुमान जी से का तिलक भी आप रोज लगा सकते हैं। तो यह था कुंभ राशि का प्रेडिक्शन वक्री शनि के लिए। अब हम आ चुके हैं अपनी आखिरी राशि पे, मीन राशि। कैसा होने वाला है मीन राशि वालों का ये टाइम पीरियड? शनि वक्री हो रहे हैं आपके ट्वेल्थ हाउस में, बारहवें घर में। मीन राशि वालों अस्पताल को देखोगे, अस्पताल का सामना होगा और इसका मोटा मोटा खर्चा सामने आएगा कि आप कहोगे कि यार खर्चा बहुत हो रहा है। यहाँ पर यह भी देखने को मिलता है घर प्रॉपर्टी खरीदने में भी आपका खर्चा हो सकता है। ट्वेल्थ हाउस आपका बेडरूम है, तो आप अपने रूम को सजाने में, संवारने में भी खर्चा कर सकते हैं। पर पता नहीं क्यों बेचैन बड़े हैं मीन राशि वाले, किसी बात की बेचैनी इनको खाए जा रही है। अब वो पैसे की बेचैनी है या हेल्थ की है, मुझे तो लगता है दोनों की है। यहाँ पर आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया वाली सिचुएशन बन सकती है। Take your decisions very very carefully, specially जो बिजनेस कर रहे हैं। विद्यार्थियों को इस समय किसी रुकावट का सामना करना पड़ सकता है और अगर आप किसी भी तरह से विदेश में रहते हैं तो डिससेटिस्फाइड हो सकते हैं अपने आसपास के एनवायरनमेंट, अपनी सैलरी और अपने आसपास के लोगों की वजह से। यहाँ पर अपने फाइनेंशियल्स का बहुत ध्यान देना पड़ेगा अगर आप जॉब कर रहे हैं तो भी। आपके घर में कोई बुजुर्ग वरिष्ठ व्यक्ति रहता है तो उनसे रिश्ते और उनकी तबीयत दोनों में समस्याएं आ सकती हैं, उनके साथ वाद विवाद और गलतफहमियां बन सकती हैं। शनि की यहाँ सातवीं दृष्टि छठे भाव में जाती है। अपना हेल्थ चेकअप हर दो महीने में एक बार कराएंगे आप। थोड़ा सा खून निकालिए अपनी बॉडी से, कोई और समस्या नहीं होगी। आपको नसों का रोग हो सकता है, आपको रीढ़ की हड्डी में या फिर आपको किसी तरह से स्टमक की प्रॉब्लम, बाउल सिस्टम की प्रॉब्लम भी हो सकती है। यहाँ पर आपके मन में बातें बहुत है पर कोई शेयर करने वाला मिल नहीं रहा है। आप चाहते हो कि किसी से कुछ बात करो और वो ना आपका पार्टनर उस, आप उस लायक समझ रहे हो कि इसके साथ मैं शेयर कर सकूं, ना जिनके साथ शेयर करना चाहते हो वो आपको समय दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बात भी आपको परेशान कर रही है। कोई तो व्यक्ति है, कोई आपका एनिमी है जो छवि बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है। आपसे जेलेसी बहुत लोगों को हो रही है। Don't do show off.
शो ऑफ बिल्कुल मत करिए, हम्बल बहुत बन जाइए इस टाइम पीरियड में, नहीं तो ये जेलसी बुरी नज़र लगाएंगे, आपके खिलाफ कुछ षड्यंत्र रच सकते हैं, ऐसी भी चीज़ें हो सकती हैं। अपनी प्राइवेसी बनाए रखें और संवेदनशील मामलों पर चर्चा करते हुए थोड़े सतर्क रहें। उपाय के तौर पे रोजाना शिवलिंग पे जल से अभिषेक करिए, आपके लिए सबसे अच्छा ये उपाय है। तो दोस्तों ये था राशिफल मेष से लेके मीन तक, ये वक्री शनि कैसा देगा। आपने, आप में से कितने लोगों ने अभी से बताई हुई बातों पे रिलेट करना शुरू कर दिया, कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।